Hello friends, welcome back to my channel Allahabadi girl Babita Raj. मैं बबीता। फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल है क्योंकि करवा चौथ आने वाला है और हर सुहागन यही चाहती है कि करवा चौथ वाले दिन हम चांद से भी ज़्यादा खूबसूरत दिखे और सबकी नज़रें हमारे पे हों, सब हमारी तारीफ़ करें। और क्योंकि करवा चौथ एक ऐसा फेस्टिवल है, इस दिन हम लोग सोलह श्रृंगार करते हैं, दुल्हन की तरह तैयार होते हैं और इसकी तैयारियां काफ़ी दिनों से चलती आती हैं। क्या करना है, क्या पहनना है, फेस पे कौन सा फेशियल करें, कौन सा face Pack लगाएं कि हम सबसे खूबसूरत दिखें। खूबसूरत कब दिखेंगे? जब हमारी स्किन पे ग्लो होगी, चमक होगी, दाग धब्बे नहीं होंगी, हमारी स्किन टाइट होगी, तब हम खूबसूरत दिखेंगे। ठीक है, तो आज आप लोग के लिए एक ऐसी रेमेडी लाई हूँ, मैजिक रेमेडी लाई हूँ। अगर आज से आप इसे लगाना शुरू कर दोगे ना तो करवा चौथ वाले दिन तक आपके चेहरे पे इतनी ज़्यादा चमक आ जाएगी, आपकी स्किन इतनी ग्लो करेगी, शाइन करेगी, बेदाग हो जाएगी। मतलब आपके चेहरे पे जो दाग धब्बे हैं, स्पॉट्स हैं, स्किन टैन हो गई है धूप की वजह से, जैसे भी हो गई हो, वो प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। इसके लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, जैसे आपको अच्छी नींद लेनी होगी, खूब सारा पानी पीना होगा, हेल्दी खाना खाना होगा, सब्जियां हरी सब्जियां खानी होगी। ये काम कीजिए और इसी साथ साथ इस रेमेडी को आप लगाइए। हर टाइप के स्किन के लोग इसे लगा सकते हैं, हर एज के लोग लगा सकते हैं। तो अगर आपको मेरे वीडियो बहुत अच्छे लगते हैं और आप मेरे चैनल पे नए हो तो please subscribe my channel, bell icon को भी प्रेस कर देना, जिससे मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको फटाफट मिलता रहे। तो चलो फटाफट देख लेते हैं इस रेमेडी को कैसे। तो फ्रेंड्स, आज की जो रेमेडी आपकी स्किन को वाइट करेगी, ब्राइट करेगी, स्पॉटलेस बनाएगी और टाइट करेगी। तो सबसे पहले आपको लेना है आलू। आलू को अच्छे से धुल के साफ़ कर लेना है। और आज की जो रेमेडी है face Pack है ना, इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हो दो से तीन दिन के लिए। हर टाइप के स्किन के लोग इसे लगा सकते हैं और स्किन की सारी प्रॉब्लम दूर करती है। आपको मालूम है ना, आलू में जो स्टार्च होता है हमारी स्किन को टाइट करता है, दाग धब्बों को, छाइयों तक को हटाता है। अब यहाँ आपको जो लेना है, खीरा लेना है, कुकुम्बर लेना है, इसका हाफ का हाफ का हाफ लेना है, मतलब थोड़ा सा लेना है जितना मैं ले रही हूँ। और खीरे की एक खूबी तो आप जानते ही हो, ये एंटी एजिंग की प्रॉब्लम हो, ओपन स्पॉट्स की प्रॉब्लम हो, दाग धब्बे की हो, आंखों के नीचे काले घेरे हैं, डार्क सर्कल, सारी प्रॉब्लम दूर करता है। तो आज की जो रेमेडी है ना, अगर आप इसे पंद्रह दिन करके देख रहे हो ना, तो पंद्रह दिन मतलब लगा रहे हो ना, तो आपकी स्किन पे जो स्पॉट्स हैं वो तो दूर होगी और आपकी रंगत भी फेयर होगी। ठीक है, ये छिलके आपको बिल्कुल भी नहीं हटाने हैं। अब यहाँ जो मैं ले रही हूँ, नींबू ले रही हूँ, लेमन ले रही हूँ, हाफ ले रही हूँ और इसके भी छिलके आपको नहीं हटाने हैं। ठीक है, इसके बीज आप हटा दीजिएगा। और नींबू एक तरह से ब्लीचिंग एजेंटा है, हमारी स्किन को ब्लीच करता है, कलर को फेयर करता है, दाग धब्बों को हटाता है, स्किन को डीप क्लीन करता है। तो चलिए तब तक इसे साइड में कर देते हैं। अब यहाँ पे फ्रेश एलोवेरा प्लांट में ले रही हूँ और आपके पास नहीं तो मार्केट का ले सकते हो, इसे फ्रेश होगा ना तो आपकी छाया, पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट, स्किन का डल होना, रूखी बेजान होती है, ये सारी प्रॉब्लम दूर करने वाला है आज की रेमेडी। ठीक है, तो यहाँ देखिए जैसे मैं कट कर रही हूँ, आप जैसे भी इसका जल निकालना है बस आप जैसे निकाल लो। ये एंटी एजिंग की प्रॉब्लम तो दूर करता ही, साथ ही आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है, आपकी स्किन पे एक नमी बनाए रखता है, आपकी स्किन ड्राई नहीं होने देता है, रूखी नहीं होने देता है और आपकी रंगत को फेयर करता है। जी हाँ, तो यहाँ देखिए मैंने जेल निकाल लिया है। तो चलिए बताती हूँ अब आपको क्या करना है। आपको इसका पेस्ट बनाना है, पीसना है, ग्राइंड करना है। तो मिक्सर जार में डाल के इसे आपको एक अच्छा सा क्रीमी पेस्ट बना लेना है। इसमें आपको पानी भी ऐड नहीं करना है क्योंकि आलू भी पानी निकलेगा, खीरे से भी पानी निकलेगा, एलोवेरा जेल भी है, ठीक है। तो ग्राइंड करके आती हूँ, फिर आपको मैं दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए बहुत अच्छा पेस्ट बन गया है। अब इसे आपको एक बाउल में निकाल लेना है और इसे आप चाहो तो स्टोर कर लो और किसी भी face Pack के साथ इसको यूज कर सकते हो। और चाहो तो आप इसका पानी या आंखों के नीचे जो काले घेरे होते हैं, छाइयाँ होती हैं, उस पर भी लगा सकते हो। तो इससे आपकी स्किन पे जो छाइयों की प्रॉब्लम बहुत जल्दी चली जाएगी। देखिए मैंने एक बड़ा स्पून लिया है, बाकी जो बचा है उसे मैंने एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर दिया है। दूसरी रेमेडी आप लोग के साथ शेयर करूँगी, इससे आपके अनचाहे बाल फेस के कैसे जाएंगे, अनवांटेड हेयर, ठीक है। तो चलो इसमें मैं क्या ऐड कर रही हूँ, ये ऐड कर रही हूँ चावल का आटा। आपको मार्केट का लेना है या घर पे भी आप बना रहे हो ना तो बिल्कुल स्मूथ क्या कहते हैं, फाइन पाउडर आपको लेना है। अब यहाँ मैंने जो ऐड किया है ग्लिसरीन ऐड किया है क्योंकि चावल का आटा हमारी स्किन को ड्राई करता है, टाइट करता है, एक्स्ट्रा ऑयल को कम करता है। तो सर्दियों का मौसम भी स्टार्ट हो रहा है तो थोड़ा सा मैंने ग्लिसरीन ऐड कर दिया। आप चाहो तो यहाँ पे हनी भी मिक्स कर सकते हो, ठीक है। तो चलो लगा के दिखाते हैं। तो लगाने का तरीका क्या, मैंने पहले लगा लिया था, मैंने सोचा कैमरा ऑन है और ऑन नहीं था। इसे आपको 30 सेकेंड या 1 मिनट तक मसाज करना है। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा डेड स्किन है, ब्लैक हेड्स, तो आपको हल्के हाथों से मसाज करना है। उसके बाद इसको आपको पूरे face पे अप्लाई कर लेना है। जहाँ आपके डार्क सर्कल है ना, वहाँ पे एक मोटी लेयर लगाना है। जैसे आंखों के नीचे काले घेरे होते हैं वहाँ लगा लेना, जैसे मैं लगा रही हूँ वैसे मेरे नहीं है। और ये रेमेडी मेरे बच्चों की रेमेडी है, मतलब मेरी दोनों बेटियाँ इसको बहुत ज़्यादा यूज करती हैं, बड़ी वाली ख़ास तौर पे यूज करती है। और यहाँ मैंने इसे फेस पे लगा लिया और इसे आपको फेस पे 15 से 20 मिनट तक रखना है। जब ये सूख जाएगा मैं आपको हटा के दिखाऊंगी। यहाँ देखिए 15-20 मिनट हो चुका है, स्किन पे ये बिल्कुल सूख चुका है। हल्के हाथों से मसाज करना है और फिर नॉर्मल पानी से फेस को क्लीन कर लेना है। और उसके बाद जो क्रीम आप लगाते हो आप लगा सकते हो। और मैं तो सुबह ही सुबह से लगा लिया था। अब मैं जा रही हूँ नहाने और नहाऊंगी तो फेस वाश आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। 2 घंटे के बाद फेस वाश का यूज करना, ठीक है। और आप इसके ऊपर से एलोवेरा जेल लगाओगे ना तो बहुत अच्छा होगा, आपकी स्किन को फेयर करता है और आपकी स्किन पे एक चमक लाता है। चलती हूँ, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। इस रेमेडी को यूज करो, फिर मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।